Welcome to Study Watch the Selfish Giant part two. Selfish Giant chapter का ये Part-2 है। पहले पार्ट की वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ठीक, तो पहले पार्ट में हमने देखा कि Selfish Giant अपने बागीचे में बच्चों को खेलने से मना कर देता है, जिससे वहाँ के पक्षी और मौसम उसके बाग में आने से कतराते हैं और वो उसके बाग में नहीं आते हैं, जिससे वो काफ़ी निराश होकर बैठा रहता है और वो सोचता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, ये मौसम बदल क्यों नहीं रहे हैं और यहाँ पर हमेशा ठंडी ही क्यों बनी है। तो अचानक फिर एक दिन उसे एक लिनेट चिड़िया की आवाज़ सुनाई देती है जो उसे बहुत अच्छी लगती है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। आपको बताते चलें कि ये चैप्टर एनसीईआरटी के क्लास एट के इंग्लिश की बुक It So Happened का ये चैप्टर नंबर थर्ड है, The Selfish Giant. ठीक, ये इंग्लिश Supplementary है। To celebrate the return of the children, बच्चों के वापसी की खुशी मनाने के लिए, सेलिब्रेट का मतलब यहाँ पर क्या है, खुशी मनाने के लिए, उसका उत्सव मनाने के लिए। Trees covered themselves with birds and blossoms, पेड़ों ने, वृक्षों ने, ट्रीज कवर्ड देमसेल्फ, वृक्षों ने, पेड़ों ने अपने आप को ढक लिया, कवर कर लिया, विथ बर्ड्स, पक्षियों से, एंड ब्लॉसम्स, और फूलों से। यहाँ पर हम ब्लॉसम्स को क्या बोलेंगे, यहाँ पर हम बोलेंगे फ्लावर्स। ठीक है, तो बच्चों के आने की खुशी में पेड़ों ने अपने आप को पक्षियों और फूलों से ढक लिया। The giant was delighted to see his friends back. वो दैत्य, वो दानव खुश हुआ। वॉज डिलाइटेड का मतलब क्या है, वो खुश हो गया। To see his friends back, अपने दोस्तों को वापस देख करके, अपने दोस्तों को वापस देख करके वो जाइंट, वो दानव खुश हो गया। स्पेशली, विशेष रूप से, अ लिटिल बॉय, एक छोटा लड़का, हुम ही लव्ड डियरली, जिसे वो बहुत प्रेम करता था, खास तौर से उस लड़के को देख करके जिसे वो बहुत प्रेम करता था। ठीक है, अपने दोस्तों को यानी उन बच्चों को और पक्षियों को और फूलों को वापस देख करके अपने बागीचे में वो बहुत खुश हुआ। लेकिन वो सबसे ज़्यादा खुश होता है एक छोटे से बच्चे को देख करके जिसे वो सबसे ज़्यादा प्रेम करता था। ही लव्ड डियरली, डियरली का मतलब यहाँ पर क्या है, वेरी मच। ठीक है, जिसे वो सबसे ज़्यादा प्रेम करता था। The little boy soon disappeared, छोटा बच्चा जल्दी ही गायब हो गया। The little boy, छोटा लड़का या फिर छोटा बच्चा, सून डिसअपियर्ड, जल्द ही गायब हो गया। Only to return much later, काफ़ी बाद में वापस आने के लिए, यानी बाद में वापस आने के लिए वो चला गया, यानी वो अभी चला जाता है और बाद में वापस आता है। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। He saw a most wonderful sight. He saw, उसने देखा, अ मोस्ट वंडरफुल साइट, एक बहुत ही अद्भुत नज़ारा। मोस्ट का मतलब यहाँ पर क्या है, वेरी। ठीक, उसने एक बहुत ही अद्भुत नज़ारा देखा, साइट देखा, दृश्य देखा। थ्रू अ लिटिल होल, एक छोटे से होल से, एक छोटे से छेद से, इन द वॉल, दीवार में, दीवार में एक छोटा सा छेद था जिसमें से the children had crept in, जिसमें से बच्चे रेंगते हुए निकल आए, यानी दीवार के उस छेद से वो बच्चे बागीचे में आए। एंड और they were sitting in the branches of the trees, और वो पेड़ों की शाखाओं पर बैठे हुए थे। इन एवरी ट्री, हर एक पेड़ पर, दैट ही कुड सी, जिसे वो देख सकता था, there was a little child, एक छोटा बच्चा था, यानी हर एक पेड़ पर एक एक बच्चे थे, हर जगह बच्चे थे। एंड और the trees were so glad, और वो पेड़ बहुत खुश हुए। To have the children back again, बच्चों को वापस पा करके, बच्चों को वापस पा करके वो पेड़ बहुत खुश हुए। दैट कि they had covered themselves with blossoms, वो इतने खुश थे कि उन्होंने अपने आप को फूलों से ढक लिया। And were waving their arms gently, और वो अपनी शाखाओं को, आर्म्स का मतलब यहाँ पर क्या है, ब्रांचेस, वो अपनी शाखाओं को बड़े ही प्रेम से, जेंटली का मतलब क्या है यहाँ पर हम कहेंगे बहुत ही प्रेम से, वेविंग का मतलब हिला रहे थे, वो बहुत ही प्रेम से अपने शाखाओं को वो हिला रहे थे, यानी बच्चों को झूला झुला रहे थे। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। एबव द चिल्ड्रंस हेड, ठीक है, बच्चों के सिर के ऊपर वो अपने आर्म्स को हिला रहे थे, अपनी शाखाओं को वो पेड़ हिला रहे थे। ठीक, the birds were flying about, पक्षी उड़ रहे थे उस बाग में, अब चारों ओर पक्षी उड़ रहे थे। एंड और ट्विटरिंग विथ डिलाइट, और वो खुशी से चहचहा रहे थे। ट्विटरिंग का मतलब क्या है, चहचहाना, विथ डिलाइट का मतलब खुशी से, वो खुशी से चहचहा रहे थे। एंड और the flowers were looking up through the green grass and laughing, and the flowers और फूल वर लुकिंग अप, वो देख रहे थे, थ्रू द ग्रीन ग्रासेस, हरी घासों से, एंड लाफिंग, और हंस रहे थे। और जो फूल थे वो हरी घासों से देख रहे थे और वो हंस रहे थे। It was a lovely scene, ये बड़ा ही प्यारा दृश्य था। ओनली इन वन कॉर्नर, सिर्फ एक कोने में, इट वॉज स्टिल विंटर, अब भी वहाँ पर सर्दी थी, अब भी वहाँ पर ठंड थी। It was the farthest corner of the garden, ये गार्डन का, ये बागीचे का सबसे दूर वाला कोना था। ठीक है, बागीचे में हर जगह तो अब पक्षी थे और पेड़ों पर बच्चे थे, फूल खिले हुए थे, हरी घासों से फूल देख रहे थे, खुश थे, लेकिन सिर्फ एक कोना ऐसा था उस बागीचे का जहाँ पर अब भी विंटर था। ठीक, वो था बिल्कुल दूर का कोना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। एंड और इन इट, और इसमें was standing a little boy, इसमें एक छोटा सा लड़का खड़ा था।
He was so small that वो इतना छोटा था कि he could not reach up to the branches of the tree. वो इतना छोटा था कि he could not reach up the branches of the tree, कि वो पेड़ की डालों तक नहीं पहुँच पाता था, वो पेड़ की शाखाओं तक नहीं पहुँच पाता था। वो बच्चा इतना छोटा था कि वो पेड़ की शाखाओं तक नहीं पहुँच पाता था। एंड और he was wandering all round it, और वो इसके चारों ओर घूम रहा था। क्राइंग बिटरली, ज़ोर ज़ोर से रोते हुए। वो बिटरली का मतलब यहाँ पर क्या, फूट फूट कर या फिर वो ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। The poor tree was still covered with frost and snow. Poor tree, बेचारा पेड़, वॉज स्टिल कवर्ड, वो अब भी ढका हुआ था, विथ फ्रॉस्ट एंड स्नो, वो फ्रॉस्ट और स्नो से वो अब भी ढका हुआ था। एंड द नॉर्थ विंड, और जो नॉर्थ वाली विंड थी वो उत्तरी पवन थी, was blowing and roaring above it, इसके ऊपर वो बह रही थी ज़ोर ज़ोर से और दहाड़ रही थी, यानी इसके ऊपर अब भी वो नॉर्थ विंड मंडरा रही थी, ठीक इस पेड़ के ऊपर जहाँ पर वो बच्चा नहीं चढ़ पा रहा था। Climb up little boy said the tree, पेड़ ने कहा चढ़ जाओ छोटे लड़के। एंड और it bent its branches down as low as it could, इसने अपनी शाखाओं को नीचे कर दिया, झुका दिया। बेंट इट्स ब्रांचेस डाउन का मतलब क्या है, अपनी शाखाओं को उसने नीचे झुका दिया। As low as it could, जितना नीचे ये कर सकता था उतना नीचे इसने अपने शाखा को झुका दिया। बट लेकिन the boy was too tiny, लेकिन वो बच्चा बहुत छोटा था, ठीक है। टू का मतलब यहाँ पर क्या है, वेरी, वो बच्चा बहुत छोटा था। टाइनी का मतलब स्मॉल, छोटा था, लिटिल था, वो बच्चा बहुत छोटा था, वो उस ब्रांच तक नहीं पहुँच पा रहा था, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। एंड और the giant's heart melted as he looked out, और उस जाइंट का, उस दानव का हृदय पिघल गया। मेल्टेड का मतलब क्या है, पिघल गया। एज ही लुक्ड आउट, जैसे उसने बाहर देखा, जैसे उसने बाहर देखा, ये दृश्य देखा कि एक छोटा बच्चा पेड़ पर नहीं चढ़ पा रहा है, उसका हृदय पिघल गया। How selfish I have been, मैं कितना स्वार्थी रहा था। He said, उसने कहा, उसने कहा कि मैं कितना स्वार्थी था। नाउ अब I know why the spring would not come here, अब मैं जान गया कि ये स्प्रिंग, ये बसंत यहाँ पर क्यों नहीं आया करती थी। I will put that poor little boy on the top of the tree. I will put, मैं रख दूंगा, दैट पुअर लिटिल बॉय, उस छोटे बेचारे लड़के को, on the top of the tree, पेड़ के तने पर, पेड़ की चोटी पर, मैं उस बेचारे छोटे लड़के को पेड़ के तने पर रख दूंगा। एंड और देन फिर I will knock down the wall, और फिर उसके बाद मैं इस दीवार को ढहा दूंगा। नॉक डाउन का मतलब क्या है, गिरा दूंगा, तोड़ दूंगा। एंड और My garden shall be the children's playground for ever and ever. And और my garden और मेरा बागीचा शैल बी हो जाएगा द चिल्ड्रंस प्लेग्राउंड बच्चों के खेलने का स्थान, बच्चों के खेलने की जगह फॉर एवर एंड एवर हमेशा और हमेशा के लिए, हमेशा और हमेशा के लिए मेरा बागीचा बच्चों के खेलने की जगह हो जाएगी। पहले मैं इस बच्चे को चढ़ा दूं, उसके बाद मैं इस दीवार को ढहा दूंगा। ठीक। He was really very sorry for what he had done. He was really very sorry, उसे वाकई में बहुत अफसोस था, उसे वास्तव में बहुत अफसोस था for what he had done, जो उसने किया था, जो उसने किया था उसे वाकई में इसका बहुत अफसोस था। उसे इस बात का एहसास हो गया था कि वो गलत कर रहा था, उसने गलत किया था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सो, इसलिए ही क्रेप्ट डाउन स्टेयर्स, इसलिए वो दुपकते हुए, क्रेप्ट का मतलब यहाँ पर क्या है, पांव दबाते हुए, ही क्रेप्ट डाउन स्टेयर्स, वो सीढ़ियों से नीचे गया, एंड और ओपन द फ्रंट डोर, उसने सामने का दरवाज़ा खोला, क्वाइट सॉफ्टली, बड़े ही आराम से। क्वाइट सॉफ्टली का मतलब क्या है, बड़े ही आराम से, उसने बड़े ही आराम से दरवाज़ा खोला। एंड और went out into the garden, और वो बागीचे में चला गया। बट लेकिन when the children saw him, लेकिन जब बच्चों ने उसे देखा, दे वर सो फ्राइटेंड दैट, वो इतने घबरा गए कि, वो इतने डर गए कि दे ऑल रैन अवे, वो सभी भाग गए। ठीक है, फ्राइटेंड का मतलब क्या है, डर गए, भयभीत हो गए। जब बच्चों ने उसे देखा तो वो बहुत डर गए, घबरा गए और वो वहाँ से भाग गए। एंड और the garden became winter again, और फिर उस बागीचे में सर्दी आ गई, ठंड आ गई। ओनली द लिटिल बॉय, सिर्फ वो छोटा लड़का, did not run, नहीं भागा, सिर्फ वो छोटा लड़का नहीं भागा। फॉर क्योंकि his eyes were so full of tears, क्योंकि उसकी आंखें आंसुओं से इतनी भरी हुई थी कि दैट कि he did not see the giant coming, उसने दानव को आते हुए नहीं देखा। सिर्फ वो बच्चा, सिर्फ वो लड़का नहीं भाग पाया क्योंकि उसकी आंखों में इतना आंसू था कि उसने जाइंट को आते हुए नहीं देखा। एंड और the giant stole up behind him, और वो दानव स्टोल अप बिहाइंड हिम, उसके पीछे आ गया। स्टोल अप का मतलब यहाँ पर क्या है, चुपके से आना, धीरे से आना, ठीक है, आ गया। एंड और took him gently in his hands, और उसे बड़े ही आराम से अपने हाथों में ले लिया। ठीक है, टूक हिम उसे ले लिया, जेंटली आराम से, इन हिज हैंड्स अपने हाथों में, उसे अपने हाथों में ले लिया उस लड़के को। एंड और put him up into the tree, और उसे उसने पेड़ पर रख दिया, यानी उसने उसे पेड़ पर चढ़ा दिया। एंड और the tree broke at once into blossom, और तुरंत ही उस पेड़ में फूल खिल गए। एंड का मतलब क्या है, और the tree broke at once, तुरंत ही उस पेड़ में, ब्रोक इनटू ब्लूजम्स का मतलब क्या है, उस पेड़ में फूल खिल गए। एंड और the birds came and sang on it, और उस पर चिड़िया आ गई और उस पर गाना गाने लगी, ठीक है, और उस पर गीत गाने लगी।
एंड और द लिटिल बॉय और छोटा लड़का stretch out his two arms, उसने अपने दोनों हाथों को बढ़ाया and flung them around the giant's neck और उसने उसे दानव के गर्दन पर रख दिए। ठीक है, उस लड़के ने अपने दोनों हाथ बढ़ाए और उसने उसे उस दानव के गर्दन पर उसे रख दिया अपने हाथों को। एंड और किस्ड हिम और उसे चूम लिया। ठीक, किसे? उस छोटे लड़के ने उस दानव को। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एंड और द अदर चिल्ड्रन और दूसरे बच्चे, when they saw that जब उन्होंने देखा कि the giant was not wicked any longer, कि अब ये जो जाइंट है ये दानव है, अब ये दुष्ट नहीं रहा। विकेड का मतलब क्या है? दुष्ट, बुरा। अब ये दानव अब बुरा नहीं रहा। केम रनिंग, वो दौड़ते हुए आ गए। ठीक है, जब दूसरे बच्चों ने देखा कि ये दानव अब बुरा नहीं रहा तो सारे बच्चे दौड़ते हुए आ गए। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। पहले वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। यहाँ पर क्या स्टोल अप, स्टोल अप का मतलब came quietly without being noticed, चुपके से आना बिना किसी के ध्यान में आए हुए। तो इस तरह मैंने इसका मतलब आपको बताया था कि चुपके से आना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। केम रनिंग बैक, ठीक है, वो बच्चे वापस आ गए। एंड और विथ देम और उनके साथ केम द स्प्रिंग, बसंत आई, यानी बसंत का मौसम भी आ गया। It is your garden now, ये अब तुम्हारा बागीचा है। लिटिल चिल्ड्रेन, छोटे बच्चों, छोटे बच्चों अब ये तुम्हारा बागीचा है। सेड द जाइंट, उस जाइंट ने कहा, उस दानव ने कहा। एंड और ही टूक अ ग्रेट एक्स, और उसने एक बड़ी कुल्हाड़ी ली। And knocked down the wall, और उसने उस दीवार को ढहा दिया। एंड और when the people were going to market, जब लोग बाजार जा रहे थे, एट ट्वेल्व ओ क्लॉक, दोपहर में बारह बजे, यानी जब बारह बजे लोग बाजार जा रहे थे, दे फाउंड, उन्होंने पाया, उन्होंने देखा, the giant playing with the children, giant को, दानव को बच्चों के साथ खेलते हुए। जब लोग बारह बजे बाजार जा रहे थे तो उन्होंने दानव को बच्चों के साथ खेलते हुए देखा। In the most beautiful garden they had ever seen, उस सबसे ज़्यादा सुंदर बागीचे में जितना उन्होंने कभी देखा हो, यानी उन-, उन्होंने सबसे सुंदर बागीचे में दानव को बच्चों के साथ खेलते हुए देखा। ऑल डे लॉन्ग, पूरे दिन, दे प्लेड, वो खेला करते। एंड और इन द इवनिंग, और शाम को, they came to the giant, वो दानव के पास आते, to bid him good bye, उसे गुड बाय करने के लिए, उसे अलविदा कहने के लिए वो आते। यानी बच्चे दिन भर खेलते और शाम को वो दानव के पास आते उसे अलविदा कहने के लिए। गुड बाय का मतलब क्या है? अलविदा।
बट लेकिन where is your little companion, वो तुम्हारा छोटा साथी कहाँ है? बट का मतलब लेकिन, where is your little companion, तुम्हारा छोटा साथी कहाँ है? ही सेड, उसने कहा, यानी दानव ने पूछा बच्चों से कि तुम्हारा छोटा साथी कहाँ है? The boy I put into the tree, वो लड़का जिसको मैंने पेड़ पर रखा था। The giant loved him the best, दानव उसे सबसे ज़्यादा प्रेम करता था। The giant loved him the best, best का मतलब यहाँ पर क्या है? मोस्ट, ठीक है, वो उसे सबसे ज़्यादा प्रेम करता था। बिकॉज, क्योंकि ही हैड किस्ड हिम, क्योंकि उसने उसे चूमा था, ठीक है, ही हैड किस्ड हिम, उसने उसे चूमा था। We don't know answered the children, बच्चों ने जवाब दिया, वी डोंट नो, हम नहीं जानते, हमें नहीं पता। ही हैज़ गॉन अवे, वो चला गया है। You must tell him to be sure and come tomorrow, you must tell him to be sure, तुम उसे ज़रूर बता देना, ठीक, एंड कम टुमारो, कि वो कल आए ज़रूर, ठीक है, उसे तुम बता देना और कल आना ज़रूर, उसे साथ में लेकर के, ठीक है, निश्चित ही, भूलना नहीं। सेड द जाइंट, जाइंट ने कहा। बट द चिल्ड्रेन सेड, लेकिन बच्चों ने कहा, दैट की, लेकिन बच्चों ने कहा कि they did not know where he lived, लेकिन बच्चों ने कहा कि दे डिड नॉट नो, वो नहीं जानते, वेयर ही लिव्ड, कि वो कहाँ रहता है, बच्चे उस लड़के का पता नहीं जानते थे। एंड और had never seen him before, और ना ही उसे पहले कभी उन्होंने देखा था। एंड और the giant felt very sad, और उस दानव को इससे बहुत ही दुख हुआ। The giant felt very sad, दानव को इससे बहुत दुख हुआ कि ये बच्चे भी उसका पता नहीं जानते, अब मैं उस बच्चे से कैसे दोबारा मिलूंगा, इस बात को सोच करके वो दानव, वो दैत्य दुखी हो गया। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। एवरी आफ्टरनून, हर दोपहर, व्हेन स्कूल वाज ओवर, जब स्कूल ख़त्म हो जाता, द चिल्ड्रन केम, बच्चे आते, and played with the giant, और वो दानव के साथ खेला करते। बट लेकिन, द लिटिल बॉय, लेकिन छोटा लड़का, हुम द जाइंट लव्ड, जिसे वो दानव प्रेम करता था, वॉज नेवर सीन अगेन, दोबारा कभी नहीं देखा गया। The giant was very kind to all the children, अब वो जो जाइंट था, वो दानव था, अब वो बहुत ही ज़्यादा दयालु हो गया था सारे बच्चों के लिए। ठीक है, the giant was very kind, वो दानव दयालु हो गया था, टू ऑल द चिल्ड्रन, सभी बच्चों के लिए। येट, फिर भी, ही longed for his little friend, लेकिन वो अपने छोटे दोस्त को चाहता था। ही लॉन्ग्ड, लॉन्ग्ड फॉर का मतलब क्या होता है? वांट, ठीक है, वो चाहता था, ठीक है, उससे मिलना चाहता था अपने छोटे दोस्त से। एंड और ऑफन स्पोक ऑफ हिम, और हमेशा उसके बारे में बात करता था। How I would like to see him, कि मैं कैसे उसे देखना पसंद करता था, यानी उसे देखना कितना अच्छा लगता था। ही यूज टू से, वो अक्सर ऐसा कहा करता था, वो कहता था कि उस छोटे लड़के को देखना कितना अच्छा लगता था।
ईयर्स वेंट बाय, वर्ष बीतते गए, and the giant grew very old and feeble, और वो जाइंट बहुत बूढ़ा और कमज़ोर हो गया। ठीक है, जाइंट ग्रू वेरी ओल्ड, दानव बहुत बूढ़ा हो गया, एंड फीबल और कमज़ोर हो गया। फीबल का मतलब क्या है? वीक, कमज़ोर। He could not play about any more, अब वो ज़रा सा भी खेल नहीं पाता था। सो, इसलिए he sat in a huge arm chair, इसलिए वो एक बड़ी सी आर्म चेयर पर बैठ जाता। ठीक है, ह्यूज का मतलब क्या है? Big. And watch the children at their games, और वो बच्चों के खेल को देखा करता। एंड एडमायर्ड हिज गार्डन, और वो अपने बागीचे की तारीफ किया करता। ठीक, वो इतना बूढ़ा हो गया था कि वो बच्चों के साथ अब खेल नहीं पाता था। अब वो एक कुर्सी पर बैठ जाता था, आर्म चेयर पर बड़ी, और बच्चों के खेल को देखता था और अपने बागीचे की, अपने बाग की वो सराहना करता था। ठीक, आई हैव मेनी, मेरे पास बहुत से beautiful flowers, I have many beautiful flowers, मेरे पास बहुत से सुंदर सुंदर फूल हैं। ही सेड, उसने कहा। बट लेकिन the children are the most beautiful flowers of all, लेकिन फूलों में सबसे ज़्यादा सुंदर ये बच्चे हैं। ठीक है, मेरे पास बहुत से सुंदर फूल हैं लेकिन बच्चे उनमें से सबसे सुंदर फूल हैं। ठीक, वन विंटर मॉर्निंग, एक सर्द की सुबह को, he looked out of his window, उसने अपनी खिड़की से बाहर देखा। एज ही वॉज ड्रेसिंग, जब वो कपड़े पहन रहा था, जब वो कपड़े पहन रहा था, तैयार हो रहा था, तो उसने अपनी खिड़की से बाहर देखा। He did not hate the winter now, अब उसे सर्दी से नफरत नहीं थी। ठीक है, हेट का मतलब यहाँ कह सकते हैं हम डिसलाइक, मतलब ऐसा नहीं था कि वो सर्दी को नापसंद करे। फॉर क्योंकि ही न्यू दैट, क्योंकि उसे पता था कि वो जानता था कि it was merely the spring asleep, सिर्फ अभी बसंत सोई हुई है इसलिए ये विंटर नज़र आ रही है, वो जानता था। मेयरली का मतलब यहाँ पर क्या है? ओनली। एंड और that the flowers were resting, और ये जो फूल हैं वो आराम कर रहे हैं, ये फूल जो है आराम कर रहे हैं और बसंत सोई हुई है इसलिए ये सर्दी का मौसम नज़र आ रहा है, इसलिए उसे कोई दिक्कत, उसे कोई परेशानी नहीं थी। सडनली अचानक ही, he rubbed his eyes in wonder, he rubbed his eyes, उसने अपनी आँखों को मला, इन वंडर आश्चर्य में, आश्चर्य में उसने अपनी आँखों को मला, एंड लुक्ड और देखा, एंड लुक्ड और देखा, एंड लुक्ड एंड लुक्ड, और वो देखता रहा और देखता रहा, वो देखता ही रह गया। It certainly was a marvellous sight, it was certainly, ये निश्चित ही, वॉज अ मार्वलस साइट, एक बड़ा ही शानदार दृश्य था। मार्वलस का मतलब क्या है? शानदार, ग्लोरियस, ये बड़ा ही शानदार दृश्य था।
In the farthest corner of the garden, garden के सबसे दूर के कोने में was a tree quite covered with lovely white blossoms, एक पेड़ जो काफ़ी प्यारे सफ़ेद फूलों से लदा हुआ था, ढका हुआ था, ठीक। इट्स ब्रांचेस वर गोल्डन, इसकी शाखाएं सुनहली थीं। And silver fruits hang down from them, और उससे सिल्वर कलर के फ्रूट उसमें लटके हुए थे। एंड और अंडरनीथ इट, और इसके नीचे स्टूड द लिटिल बॉय, वो लड़का खड़ा था, ही हैड लव्ड, जिसे वो प्रेम करता था, जिस लड़के को वो प्रेम करता था उस पेड़ के नीचे वो खड़ा था जिसकी शाखाएं सुनहली थीं और जिसके फूल चांदी के रंग के थे, ठीक। ये दृश्य देख करके उसे बड़ा ही आश्चर्य हुआ, वो बहुत आश्चर्यचकित हुआ, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Down stairs ran the giant in great joy, सीढ़ी से नीचे उतरा दौड़ते हुए बड़ी ही खुशी में, वो दानव बड़ी ही खुशी में तेजी से दौड़ते हुए नीचे आया। And out into the garden, और उस बागीचे में पहुंचा। He hastened across the grass, उसने घास तेजी से पार किया, ठीक है। हैसन का मतलब यहाँ पर क्या है? हैसन अक्रॉस द ग्रास, घास का जो मैदान था उसके बागीचे में उसे जल्दी से तेजी से पार किया। And came near to the child, और बच्चे के पास आ गया। एंड और when he came quite close to his face, जब वो उसके चेहरे के काफ़ी करीब आ गया, ग्रू रेड विथ एंगर, वो गुस्से से लाल हो गया, ठीक है। ग्रू रेड विथ एंगर का मतलब क्या है? वो गुस्से से लाल हो गया। एंड ही सेड, और उसने कहा, who has dare to wound thee, who has, यहाँ पर हैज का मतलब क्या है? हैज ये ओल्ड इंग्लिश है, ठीक है, इसको हम कह सकते हैं क्या है? हैज, ठीक है। Who has dare to wound thy, thy का मतलब क्या है? यू, दी का मतलब क्या है यहाँ पर? यू। तो who has dare to wound you, तुम्हें किसने घायल करने की कोशिश की है, तुम्हें किसने घायल किया है। फॉर ऑन द पाम्स, क्योंकि उसकी हथेली पर, फॉर का मतलब यहाँ पर क्या है? क्योंकि on the palms of the child's hand, बच्चे के हथेली पर, were the prints of two nails, दो कील के निशान थे, उसके हाथ पर दो कील के निशान थे। एंड और the prints of two nails were on the little feet, और उसके दो पांव पर भी कील के निशान थे, यानी उसके दोनों हाथों की हथेलियों पर और उसके पाँव में फीट पर भी दो कील के निशान थे। Who has dare to wound thee, किसने तुम्हें जख्मी करने की हिम्मत की है, किसने तुम्हें घायल करने की हिम्मत की है। क्राइड द जाइंट, वो दानव चिल्लाया। टेल मी, मुझे बताओ, दैट कि I may take my big sword and slay him, तुम मुझे बताओ ताकि मैं अपनी बड़ी तलवार लूं और उसे मार दूं, ठीक है। स्ले का मतलब यहाँ पर क्या है? किल, ठीक, कि तुम मुझे बताओ कि तुम्हारा हाल किसने किया है, मैं अपनी बड़ी तलवार से उसे मार दूं, ठीक। ने, नो।
Answer the child, child ने कहा नहीं, कोई नहीं, किसी ने नहीं। But these are the wounds of love, लेकिन ये प्रेम के घाव हैं, ठीक है। These are the wounds, wounds का मतलब क्या है? घाव, जख्म, ये प्रेम के घाव हैं। Who are दाउ, तुम कौन हो? सेड द जाइंट, जाइंट ने कहा। दाउ का मतलब यहाँ पर क्या है? यू, ठीक है, कि तुम कौन हो। आर्थ का मतलब आर, ठीक है, तुम कौन हो? सेड द जाइंट, जाइंट ने कहा, दानव ने कहा कि तुम कौन हो। And a strange awe fell on him, और एक अजीब सा जादू उसके ऊपर हुआ। ऑ को मतलब हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं? एक प्रभाव, ठीक, या एक डर, ठीक है, जो श्रद्धापूर्वक जो डर होता है उसे हम यहाँ ऑ कहेंगे, ठीक है। तो उसे एक अजीब सा श्रद्धापूर्वक उसे डर हुआ। एंड और he knelt before the little child, और वो छोटे बच्चे के सामने घुटनों के बल बैठ गया। ही नेल्ट का मतलब क्या है? वो झुक गया, उसने घुटने टेक दिए। बिफोर का मतलब सामने, द लिटिल चाइल्ड उस छोटे बच्चे के, उस छोटे बच्चे के सामने घुटनों के सहारे बैठ गया। एंड और the child smile on the giant, और वो बच्चा उस दानव पर मुस्कुराया। एंड सेड टू हिम, और उससे कहा, you let me play once in your garden, एक बार तुमने मुझे अपने गार्डन में, अपने बागीचे में खेलने दिया था। टुडे आज, you shall come with me to my garden, आज तुम मेरे साथ मेरे बागीचे में चलो। विच इज़ पैराडाइज, जो एक स्वर्ग है, ठीक है। तुमने मुझे एक बार अपने बागीचे में खेलने दिया था, अब तुम मेरे बागीचे में चलो जो एक स्वर्ग है। पैराडाइज का मतलब क्या है? जन्नत या स्वर्ग। एंड और when the children ran in that afternoon, जब वो बच्चे उस दोपहर को वहाँ पर आए, ठीक है, रैन इन का मतलब दौड़ते हुए आए, they found the giant lying dead under the tree, उन्होंने पाया, उन्होंने देखा द जाइंट उस दानव को लाइंग डेड मरा पड़ा हुआ अंडर द ट्री, पेड़ के नीचे, पेड़ के नीचे उन्होंने दानव को मरा हुआ पाया। All covered with white blossoms, वो पूरी तरीके से, ऑल का मतलब यहाँ पर क्या है, वो जाइंट पूरी तरीके से ढका हुआ था सफ़ेद फूलों से, वो सफ़ेद फूलों से पूरी तरीके से ढका हुआ था, ठीक, यानी उसकी जो डेड बॉडी थी वो पूरी तरीके से सफ़ेद फूलों से ढकी हुई थी, ठीक। तो इस तरह से हमने देखा ये ऑस्कर वाइल्ड की बड़ी अच्छी और बहुत ही मशहूर कहानी है ये, ठीक। इस तरह से आपका ये third chapter it's so happened का ख़त्म होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.